दोस्तों, नींबू के पौधे पर जो पत्ते पर सफ़ेद सफ़ेद धब्बा लग जाता है, जो आपका पत्ता मुड़ जाता है, आपके नींबू की ग्रोथ को रोक देता है। कौन सा वो रोग है? जैसा लीफ माइनर की हम बात कर रहे हैं, आपके नींबू के पौधे पर लीफ माइनर लग जाता है, जैसा आप ये देख सकते हैं इस प्रकार के सफ़ेद सफ़ेद धब्बे, इसमें भीतर की साइड जो कीट लग जाते हैं, अदृश्य अदृश्य कीट होते हैं, आपको दिखाई नहीं देंगे। ये प्रमुखतः मानसूनी सीजन, बरसात के मौसम में और जब मौसम में नमी होती है उस समय ये कीट आपके नींबू के पौधे पर बहुत ही ज़्यादा तेज़ी से अग्रसर होते हैं। ये ज़रूरी नहीं नींबू के पौधे, जितने भी खट्टे फल के प्रजाति के पौधे हैं, मौसमी, संतरा, माल्टा, कीनू, इन सभी पौधों पर इनका जो प्रकोप देखने को मिलता है। तो इससे आप किस प्रकार अपने नींबू के पौधे को बचाएं, जैसे कि इस प्रकार आपके पत्ते मुड़ जाते हैं और आपका जो नई ग्रोथ है आपके पौधे की वह एकदम से रुक जाती है। तो इससे अपने पौधे को किस प्रकार बचाएं इस समस्या से, तो उसके लिए आप जैसा कि इस प्रकार की समस्या आपको अपने नींबू के पौधे पर दिखाई दे तो आप उसी समय अपने नींबू के पौधे पर स्प्रे लगा लगाएं, जिससे आपकी पौधे पर ये समस्या समाप्त हो जाएगी। स्प्रे आपको कौन सा करना है, हम पहले भी वीडियो के माध्यम से जानकारी दे चुके हैं। आप नीम ऑयल का स्प्रे कर सकते हैं, जैसा कि ये आप देख सकते हैं नई ब्रांचों पर ये बहुत ही तेज़ी से अग्रसर होता है और ये आपके जो नींबू के पौधे की नई ग्रोथ को प्रभावित करता है। तो जब आप नीम ऑयल का स्प्रे कर सकते हैं आप अपने नींबू के पौधों पर, साथ ही साथ उसके स्थान पर आप प्रोफेक्स सुपर का इस्तेमाल कर सकते हैं, या फिर जैसा कि आपने गार्डन में एक या दो पौधे लगाए हैं तो किसी कपड़े की मदद से, जो देसी तरीका हम बता रहे हैं, इन पत्तियों को अच्छी तरह साफ कर दें। साफ आपको किस प्रकार करनी है, एक या दो पौधे की आप साफ कर सकते हैं। छोटा पौधा है, गमले में लगाया हुआ पौधा है तो उसकी ही आप साफ, यदि आपने बगीचा लगाया है तो आपके लिए ये संभव नहीं है, तो आपको स्प्रे ही एकमात्र उपाय आपके नींबू के पौधे पर रह जाता है। जैसे कि इस प्रकार लीफ लीफ कर्ल वायरस आ चुका है तो इसको एक या दो पौधों पर तो इस प्रकार हटा दें, तो ये तरीका कारगर नहीं होता। आपने एक पौधा पोट में लगाया है तो उसका ही आप निवारण कर सकते हैं। साथ ही साथ हम एक दूसरा घरेलू नुस्खा और बता रहे हैं, आप अपने नींबू के पौधे पर लहसुन प्लस प्याज का स्प्रे, जिसे लहसुन की तीन से चार कली आपने ले ली और एक प्याज की गंठी ले ली, उसको अच्छी तरह पानी में सॉरी, किसी बर्तन में कूट ले। कूटने के बाद आप उनका जो पेस्ट है वह रात भर पानी में भिगो दें और भिगोने के बाद सुबह अपने नींबू के पौधों पर आप स्प्रे करें तो उससे भी आपकी ये समस्या समाप्त हो जाएगी। ऐसी ही ज्ञानवर्धक जानकारी के लिए आप जुड़े रहें हमारे यूट्यूब चैनल से। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और साथ ही साथ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें दोस्तों। जय जवान, जय किसान।